नमस्कार, साल का पहला दिन और पहले दिन ही बाजार में आज भी ताबड़तोड़ तेजी जारी है। जी हाँ, खुले जरूर हम थोड़े सॉफ्ट थे, लेकिन उसके बाद पीएसयू लेड रिकवरी आई। हालाँकि ऑटो नंबर्स के बाद ऑटो स्टॉक जरूर गिरे हैं, लेकिन बैंक से बड़ा सपोर्ट आया और साथ ही सपोर्ट फिर से पीएसयू स्टॉक्स में आया। कुछ सब सेक्टर्स की बात करें तो फर्टिलाइजर, केमिकल और शुगर स्टॉक्स, वहां पर अच्छी मूव है। ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट्स और ब्रॉडर मार्केट्स की बात करें, मिड कैप स्मॉल कैप वो अलग शिखर पर है। तो नए लेवल्स पर बाजार पहले दिन साल के इक्कीस आठ सौ की तरफ हम बढ़ते हुए, और ये बात हो भी रही थी जब पिछले साल शुक्रवार को लास्ट ट्रेडिंग डे था कि जिस तरह के मूव्स के साथ बाजार इस वक्त जिन टेक्निकल लेवल्स पर पिछले हफ्ते बाजार ट्रेड कर रहा था और ऊपर की स्ट्राइक्स में जैसा एक्शन लग रहा था, लग रहा था कि अब बाईस हजार काफी पास है। आज इक्कीस आठ सौ के पास आपको दिख रहा है बाजार और इनफैक्ट बड़ी जो मूव्स आई हैं उसमें कंट्रीब्यूटिंग स्टॉक्स जो है कोल इंडिया जैसे स्टॉक्स हैं, यूपीएल जैसे स्टॉक्स हैं, ऑटो पैक में टाटा मोटर्स जो कि पिछले साल भी टॉप गेनर रहा है ऑटो पैक में और one of the performing counter रहा है निफ्टी में, अस्सी परसेंट ज्यादा का रिटर्न आपको वहां देखने को मिला है। आज उसमें अच्छी मूव है। हालाँकि ऑटो पैक के दूसरे काउंटर्स में जरूर थोड़ी से जरूर स्लिप हुआ है। नेस्ले जैसे काउंटर्स में ढाई परसेंट की मूव है। पांच जनवरी को स्टॉक स्प्लिट होने की डेट है और जिसके चलते स्टॉक में एक मूव भी देख रहे हैं। फिर से आपको आज अपस्ट्रीम काउंटर्स में ओएनजीसी जैसे काउंटर्स में मूव है। हेल्थ केयर काउंटर्स है, फोर्टिस हेल्थ केयर पे एक बड़ी ब्रोकिंग फर्म की रिपोर्ट आई और उसके बाद हमने देखा दूसरे हॉस्पिटल काउंटर्स में भी एक रब ऑफ दिखा रहा है और, और वैसे भी फार्मा हेल्थ केयर डायग्नोस्टिक में एक मोमेंटम बना हुआ है। तो ये तो बड़े स्टॉक्स की मूवमेंट है, लेकिन एक बार ये समझ लेते हैं कि इस वक्त ऊपर की कॉल्स में एक्शन दिख कैसा रहा है। एफएनओ के स्टॉक्स जो ट्रैक करते हैं, Dimpy, good afternoon to Dimpy, Abhishek, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। और डिम्पी, एक बार आप चेक करके बताएंगे अब ये जो एक्शन हमें ऊपर की तरफ दिख रहा है ये रेंज के ऊपर शिफ्ट हो गई है, क्योंकि जनरली लग रहा था कि शायद थोड़ा लल रह सकता है, मार्केट वॉल्यूम कम रह गए, लेकिन ये जो एकाएक पार्टिसिपेशन बाजार में दिख रही है और मेजरली जिन स्पेसेस से आ रही है, क्या ऊपर की तरफ अब इंडेक्स पे भी एक शिफ्ट एक्सपेक्ट करना चाहिए?
हाँ बिल्कुल शिफ्ट एक्सपेक्ट करना भी चाहिए। और एक और बात ऊपर की तो रेंज हमने सुबह भी आपके सामने बात रखी थी कि पहले 21,800 और फिर हो सकता है आपको 22,000 के लेवल भी मिले, रेजिस्टेंस के लेवल थे, सुबह हमने आपके साथ शेयर किए थे। और आपसे ये बात भी रखी थी कि 550 इसका पहला बेस है और मार्केट फ्यूरियस बुल रन के अंदर है। कई बार मार्केट अपने सपोर्ट पे आता ही नहीं है, उससे पहले ही घूम जाता है। ये सारे वर्ड्स आपको सुबह याद होंगे जब मैं सब आपके सामने बात रख रहा था। खैर मार्केट में साढ़े सात सौ के बाद एकाएक तेज़ी का ट्रिगर दबा, साढ़े सात सौ इंट्राडे के लिए थोड़ा एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, लेकिन मार्केट ने उसको ब्रेक करते 50 पॉइंट धड़ल्ले से दे दिए। आप देख भी पा रहे होंगे पहले का बाजार यानी कि करीब साढ़े बारह एक बजे का बाजार और एक बजे के बाजार के बाद में आपको बिल्कुल साफ फर्क दिख रहा होगा। दूसरी बात, थोड़ा लीडरशिप तो है ही मार्केट के पास। और एक और मैं चीज़ कह दूं, काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि मार्केट थोड़ा थका हुआ है, हारा हुआ है। सुबह भी मैंने आपके सामने बात रखी थी कि मार्केट ना थका है ना इसमें फटीग का साइन है। छोटा सा ही नीचे आने पर अपने पीसीआर को ठीक करता है और वापस चल देता है। स्टॉक स्पेसिफिक काम काफ़ी अच्छा हो रहा है बाजार के अंदर। और अगर आज भी आप लीडरशिप देखेंगे तो आपको दिखेगी। एक काम करेंगे, आप एडवांस डिक्लाइन दिखा सकते हैं। आप एडवांस डिक्लाइन में थोड़ा और सुधार हुआ होगा, इंडिया विक्स में थोड़ा और आपको ठीक दिख रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें ना आप नोटिस करते जाइएगा। अभी 50 में से करीब 31 शेयर बढ़कर कामकाज कर रहे हैं। एडवांस डिक्लाइन और विक्स आपकी स्क्रीन पर आएगा। 50 और 126 यानी कि वन इस टू थ्री का ऑलमोस्ट रेशो बन रहा है। वन इस टू ढाई तो बन ही गया। सुबह 80 और 110 थी। तो इसको अपनी स्क्रीन पे लगा के रखो, जैसे जैसे थोड़ा भी बढ़ता जाएगा ना तो आपको कॉल्स में एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए इंट्राडे के लिए। ये बहुत अच्छे ट्रिगर्स होते हैं, आपको छोटे छोटी चीज़ों से ना मार्केट में बहुत अच्छा सा प्ले मिल जाएगा, क्योंकि ब्रॉडर रेंज मार्केट की जब तक हम बाईस हज़ार पार नहीं करेंगे नहीं आएगी। फिलहाल इसका फ़ायदा आप इस तरीके से ज़रूर उठाइएगा। अब मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अभिषेक उनका परिचय करा रहे हैं और फटाफट से मेहमानों को जोड़कर हम आगे की कार्रवाई को आगे बढ़ाएंगे।
ठीक है, तो <clears throat> बाजार ने आज सुस्त शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद तेजी का तेवर पूरी तरह से दिख रहा है और IT स्टॉक्स में हम देख रहे हैं कि अच्छी रौनक है। एक्सपर्ट से समझते हैं कि आपके लिए आखिरी घंटे मौके कहां पर बनेंगे और इंडेक्स के लेवल पर आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए। हमारे साथ हैं दिग्गज मेहमान सुमित मुलचंदानी हैं और श्रीकांत चौहान है। थोड़ी देर में अविनाश गोरक्षकर भी जुड़ जाएंगे प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटी से। इनफैक्ट अविनाश जी हमारे साथ जुड़ भी गए हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत है ET Now Swadesh पर। श्रीकांत जी, शुरुआत आपसे करना चाहेंगे। अच्छा मोमेंटम, अगर हम रिकवरी की बात करें Nifty में तो दिन के लोअर लेवल से 100 अंकों से ज़्यादा का रिकवरी और बिल्कुल Record हाइस पर फिर भी अब जाकर ट्रेड कर रहा है, बिल्कुल करीब ट्रेड कर रहा है Nifty की बात करें तो। अब आखिरी घंटे में आपको लगता है कि ये जो स्टीम बढ़ी है इंडेक्स में थोड़ी सी और यहाँ से एक्सटेंड होगी और कोई तेजी का फ्रेश ट्रेड लेना चाहिए, या फिर जिन्होंने तेजी ऑलरेडी की है बस वो इन्वेस्टेड रहें, नया कोई ट्रेड ना लें?
तो देखिए, अगर इंट्राडे बेसिस पे इस पर्टिकुलर मार्केट में अगर कोई ट्रेड लेना है तो बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि मार्केट का मोमेंटम काफी कंस्ट्रक्टिव है। कई सारे स्टॉक्स में अच्छा खासा पोजिशनिंग पैटर्न बन रहा है। अ, अगर आप PSU बैंक्स लो, प्राइवेट बैंक ले लीजिए या रिलायंस इंडस्ट्रीज या इवन मेटल्स एंड माइनिंग्स, मुझे लगता है कि बेस अभी तक जो है वो काफी स्ट्रांग है। नो डाउट कि जो ओवरऑल एक्टिविटी हम मार्केट में देख रहे हैं वो स्टॉक डोमिनेटिंग है। इंडेक्स में वैसे परफॉर्मेंस उतना हमें दिख नहीं रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि यस, ग्रेजुअली हम एक बार बाईस हजार के लेवल्स के करीब जा सकते हैं। तो करंट लेवल से भी मुझे लगता है कि जैसे market is now very close to the previous high, इक्कीस हजार आठ सौ के करीब का प्रीवियस हाई था। सो अबाउट 21,800 मुझे लगता है कम से कम ये मार्केट एक बार 21,850 से लेकर 950 तक के भी लेवल्स दिखा सकता है। तो जो आज के लोस थे या एक या दो दिन के जो लोस थे मार्केट में, that we have to consider as a stop loss which is not that far. 21,675 का स्टॉप लॉस रखे और करंट लेवल से लॉन्ग पोजीशंस बनाए, टारगेट्स रखे 21,850 एंड 950।
इक्कीस आठ सौ पचास और इक्कीस नौ सौ पचास, यहाँ से दो लक्ष्य श्रीकांत जी की ओर से निफ्टी को लेकर। लेकिन फटाफट रेट भी जान लेते हैं और सुमित जी से शुरुआत करते हैं। सुमित जी बताइए, मान के चलूंगा कि तेजी के ही आपके पास सौदे होंगे, शेयर कौन से हैं सर आपके?
Good afternoon to all और सभी को new year wishes to all the guest and teammates. तो देखिए, uh, अभी भी हम स्टॉक पे स्पेसिफिक ही ज़्यादातर uh, जाना चाहेंगे। मार्केट एक न्यू हाई की तरफ है, थोड़ा सा मार्केट कंसोलिडेशन है, तो इतना अपसाइड मेजर मूवमेंट अभी हमें नहीं लग रहा। जैसे कि डिम्पी जी ने बोला 22,000 जो लेवल है वो एक काफी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो पसंद कीजिए अपने स्पेसिफिक स्टॉक स्पेसिफिक आप रहिए। देखिए दो ट्रेड्स हैं और दोनों के दोनों हम ईयरली बेस पे हम देना चाहेंगे फॉर द स्टॉक फॉर 2024। तो पहला जो स्टॉक है वो रहेगा हमारा RBL bank. RBL bank current market price पे आप बाय कीजिए और एक्यूमुलेट कीजिए डिप्स को। 285 का करंट मार्केट प्राइस है, 250 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और हमें लग रहा है कि काफी अच्छा यहाँ पे राउंड बॉटम टाइप फॉर्मेशन बना सकता है। टारगेट रहेगा 400 एंड 474। तो नजरिया भी लंबा है, टारगेट भी बड़ा है। इसी तरह से एक दूसरा स्टॉक है क्लीन साइंस टेक। काफी टाइम के कंसोलिडेशन के बाद एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आया हुआ है। आज के सेशन में भी काफी अच्छा मोमेंटम था, सुबह को थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग है। 1580 के करीबन आपका करंट मार्केट प्राइस है। स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए 1428 for the target of 1820 and 1980।
ठीक है, ऑल राइट, बिल्कुल। आप तो ये तो सुमित मूलचंदानी के ट्रेड्स हुए। श्रीकांत, आपके ट्रेड्स भी बताएं। मॉर्निंग का happy new year to you.
Yes Priyanka, happy new year to you, to your team and all the viewers. देखिए, जैसे हमने पिछले साल में एक बड़ी जबरदस्त रैली देखी इंडेक्स में, मुझे लगता है कि शायद ये साल में भी हम उतना ही अच्छा परफॉर्मेंस देखेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि शायद ये जो uh, साल होगा ये स्टॉक डोमिनेटिंग होगा। स्टॉक स्पेसिफिक एक्टिविटी हमें देखने मिलेगी। इंडेक्स में शायद थोड़ा और यहाँ से गेन देखने मिल सकता है, बिकॉज जो बुल के सिनेरियो है वो हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि समवेयर क्लोज टू 24,000 निफ्टी जा सकता है। बेस केस जो हमारे टारगेट्स थे ऑलमोस्ट मार्केट उन्हीं लेवल्स के करीब आ चुका है, तो 21,000 22,000 ये हमारा बेस केस टारगेट था, जहाँ पे हमें लग रहा था कि मार्केट आके रेस्ट कर सकता है, लेकिन with in a very short span of time हम उन लेवल्स के करीब भी आ चुके हैं। तो बुल केस में ये 24,000 जा सकते हैं, which is like hardly anything, 10% upside from current levels. लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्टिविटी मुझे लगता है कि बहुत ही शानदार हो सकती है। बट uh, अगर आज के लिए अगर स्पेसिफिकली कोई ट्रेड्स लेने हैं तो मुझे लगता है कि करंट लेवल से जीएमडीसी ये एक स्टॉक है जिसे हम लॉन्ग करके चल सकते हैं। चार सौ पैंतीस, चार सौ सैंतीस के करीब ट्रेड कर रहा है, तो 437 के करीब इसमें कुछ लॉन्ग पोजीशंस बनाए। स्टॉप लॉस यहाँ पे हम रख सकते हैं अराउंड तकरीबन रखना पड़ेगा हमें 407 के करीब का, और टारगेट्स जो नजर आते हैं वो रहेंगे 470 से लेकर 480 तक के भी टारगेट्स इसमें बन सकते हैं। साथ ही साथ मुझे लगता है कि कुछ सीमेंट कंपनीज में अच्छा खासा मोमेंटम बना है, सागर सीमेंट या जेके सीमेंट, बट मुझे लगता है कि इंडिया सीमेंट जो एक एफएनओ का स्टॉक है और जिसमें काफी बड़ी वॉलेटिलिटी हम देखते हैं हमेशा, हमें लगता है कि इसे करंट लेवल से लॉन्ग करें, 257 का स्टॉप लॉस रखें और टारगेट्स नजर आते हैं यहाँ पे 280 के।
ठीक है, चलिए, तो ये तो हो गए सुमित के और श्रीकांत के भी ट्रेड्स। अविनाश गोरक्षाकर भी हमारे साथ, आइए उनसे भी बात करते हैं। गुड आफ्टरनून अविनाश, बहुत बहुत हैप्पी न्यू ईयर्स की विशेस आपको भी। आप ऐसे हमारे व्यूवर्स का को गाइड करते रहें, मार्गदर्शन करते रहें, अच्छी अच्छी स्टॉक पिक्स लेकर आएं, अपना एनालिसिस हमारे साथ शेयर करते रहें। 2024 में भी आपसे बहुत सारी बातें और हों।
नहीं बिल्कुल प्रियंका, पहले तो happy new year to you, Dimpy आपको भी और अभिषेक आपको भी और आपके पूरे ET Now Swadesh के टीम को, और श्रीकांत तो मेरा पुराना दोस्त है तो उसको भी हैप्पी न्यू ईयर, और सुमित जी आपको भी। तो देखिए, हम लोग तो Share Market में you know आपके व्यूअर्स के लिए ही अच्छे स्टॉक्स देखने के लिए आते हैं और अंदाजा है कि हमारे थोड़े से हेल्प से इनकी इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियोज बन जाते हैं। अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो प्रियंका, आई थिंक हमारा इन्वेस्टमेंट कॉल अभी भी रियल एस्टेट पे काफी पॉजिटिव है। हमको लग रहा है कि अनंतराज जो हमको काफी पसंद है, 298, 297 पे चल रहा है, ये स्टॉक में जरूर निवेशकों को थोड़ा इन्वेस्टमेंट इस लेवल पे करना चाहिए, क्योंकि तीसरी तिमाही फेस्टिव क्वार्टर थी, बहुत अच्छा नंबर आने का अनुमान है। प्लस प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट में प्रमोटर्स ने 275 रुपए में आ, काफी बड़ा निवेश यहाँ पे किया है। मुझे लग रहा है कि करंटली ये शेयर अगर साल भर के नजरिए से कोई लेता है तो 370, 375 का टारगेट प्राइस मिल सकता है। और दूसरा स्टॉक जो मुझे लगता है किसी को मिस नहीं करना चाहिए वो टीटागढ़, सॉरी टेक्समैको रेल रहेगा। हमने ये स्टॉक पहले भी रेकमेंड किया था। मुझे लग रहा है कि देखिए जो you know demand wagons में आ रही है ये उम्मीद से बहुत बेहतर है और मुझे लग रहा है कि अगले डेढ़ दो साल डिमांड का कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। टेक्समैको ने 750 करोड़ क्यूआईपी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी रेज किया है, तो कैश फ्लो पोजीशन बहुत स्ट्रांग है। तो यहाँ पे भी मुझे लग रहा है कि 175-76 का जो रेट है करीबन 230-240 का एक नियर टर्म का टारगेट बन सकता है। तो ये दोनों स्टॉक्स में हमको लग रहा है कि निवेश के मौके बन सकते हैं जो आपको एक अच्छा अल्फा 2024 में दे सकते हैं।
ओके डन। तो नए रिकॉर्ड पे वापस पहुंच गया और अविनाश सर का तो खैर साथ हमारे साथ होगा ही होगा और हम उनसे कुछ बेहतरीन ट्रेड तो पता करेंगे ही करेंगे और आगे भी उम्मीद करते हैं कि आपको इन ट्रेड से बेनिफिट मिलेगा। खैर इस बीच Nifty आ गया ऑल टाइम हाई 80 पॉइंट की बढ़त के साथ। बैंक Nifty अड़तालीस हज़ार साढ़े चार सौ पे वापस आ गया, यहीं से नीचे गया था वो, यहीं से नीचे गया और वापस अड़तालीस हज़ार का इसने बेस बनाया अपना। और आज का मैं लो आपको बता देता हूँ, इसका लो है अड़तालीस हज़ार एक सौ चौंतीस का। तो क्या करता है ना, जब फ्यूरियस बुल रन होता है ना, लो पे टेस्ट नहीं करवाते, उससे पहले ही घुमा लाते हैं। तो आज जो स्टार्टिंग का लो बना बस वही बना, उसके बाद इसको घुमा के ले आए ऊपर, ठीक। लेकिन फिर भी अब बाईस हज़ार बाईस हज़ार और दूसरा इसके लिए अड़तालीस हज़ार पाँच सौ आठ सौ वाली रेंज, एक रेजिस्टेंस की रेंज बरकरार अभी भी है। इसी के बीच में हम नया हाई नया लो नया हाई नया लो हम टेस्ट करते रहेंगे। खैर आगे बढ़ रहे हैं, कुछ कुछ स्टॉक्स और भी ऐसे हैं जिनके बारे में आज डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी है। और नीचे हमने चला भी दी आपके लिए रिकॉर्ड स्तर पर जो Nifty वगैरह चल रहे हैं। पहला शेयर मैं लेके आऊँगा, सुमित मूलचंदानी से पता करता हूँ। सुमित सर, आपने जो दो शेयर दिए हैं, एक तो क्लीन वाला दिया है और दूसरा दिया आरबीएल बैंक, ये है 2024 के शेयर आपके। एक शेयर मैं आपसे जुड़वाना चाहूँ तो आप ज़रा मेरे को राय बताइएगा। वो शेयर है येस बैंक। क्या 2024 येस बैंक के लिए येस है क्या? अगर है तो फिर बताइए, यहीं पे प्लस करें, हमें तो इसका ब्रेकआउट दिख रहा है।
जी बिल्कुल, अगर आप टेक्निकल लैंग्वेज में देखें तो एक वीकली में कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट आया हुआ है स्टॉक का। तो जो करंट वीक का कैंडल है बिल्कुल हमें क्लोजिंग बेसिस के ऊपर अगर 22 के लेवल्स के ऊपर ही क्लोजिंग मिल रहा है तो बिल्कुल आप इसे एक्यूमुलेट कीजिए। एक स्टॉप लॉस यहाँ पे मैं मेंटेन करूंगा 20.70 का। जो मुझे पहला टारगेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो है करीबन सत्ताईस पचास, टू सेवन फाइव जीरो का। तो बिल्कुल येस बैंक के लिए येस रहेगा।
येस बैंक के लिए येस रहेगा। आप कह रहे हैं सत्ताईस रुपये तक ये शेयर जा सकता है, अभी बाईस रुपये का अपने हिसाब से अपनी पोजीशंस को बनाइएगा। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप किसी भी टेक्निकल एनालिस्ट को ना इसका वीकली और मंथली चार्ट चेक करवा लीजिए। हमारे वालों को छोड़ दीजिएगा, हो सकता है थोड़ी बायसनेस भी हो, तो आप दूसरों से भी चेक करवाइए और उनसे पूछिए कि येस बैंक में भी क्या करना चाहिए। और ऊपर वॉल्यूम लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हो कि पैंतालीस करोड़ शेयरों का कामकाज है। ये वॉल्यूम ना पिछले दो चार दिनों से दिख रहा है। अगर आप वॉल्यूम वाली प्लेट दिखा पाएंगे, एक चार्ट आपके पास वॉल्यूम वाला भी आता है, अगर आप आए तो ठीक है, नहीं तो ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं। येस बैंक को ऐसे ही हम समझ लेते हैं और ये एक शेयर हो सकता है, ठीक है। आ, एक शेयर मेरे को ना ज़रा अविनाश सर से पता करना है। ये अविनाश सर, आइडिया के पीछे क्या खबर है, कुछ आइडिया लगा है आपको? ये रिफंड वाली खबर चल रही है मार्केट में कि बारह सौ करोड़ है। बारह सौ करोड़ के रिफंड से शेयर इतना नहीं चल सकता, ये तो लिखी हुई बात है। कुछ ना कुछ तो ऐसा पक रहा है जो बहुत कम लोगों को मालूम है और शायद अभी और भी चल जाए।
नहीं देखिए, मेरे ख्याल से डिम्पी देखिए ऐसे स्टॉक्स में जब सात आठ परसेंट दस परसेंट की मूव आती है तभी अनलेस कोई you know बड़ी खबर होती है तो ही स्टॉक में तेजी देखने को मिलती है, क्योंकि देखिए फंडामेंटली तो इस कंपनी में आ, कुछ ज्यादा बड़ा नहीं है, क्योंकि हर क्वार्टर में करीबन अढ़ाई तीन हजार करोड़ का लॉस आता है। यहाँ पे एक ही फैक्टर है जो स्टॉक को रीरेट कर सकता है और वो है बेसिकली अगर कोई बड़ी फंडिंग कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर से आती है या बिरला खुद इसमें पैसा डालते हैं और ऑब्वियसली मार्केट के प्रीमियम से करते हैं, करीबन अगर 20-25 रुपए में ये शेयर इशू होता है तो मार्केट को डेफिनेटली बहुत अच्छा लगेगा कि प्रमोटर और कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर अपना खुद का पैसा इसमें लगा रहे। फंडामेंटली मुझे लगता है कि अभी भी इसमें रिकवरी के लिए काफी टाइम है, क्योंकि देखिए इनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि लॉस के अलावा ये कस्टमर्स भी रिलायंस जियो और भारती एयरटेल को you know लूज कर रहे हैं। दोनों कंपनीज ने ऐड किए हैं कस्टमर, लेकिन वोडाफोन ने काफी कस्टमर्स you know मिस कर दिए, इन्होंने गवा दिए। तो मेरे ख्याल से जिन्होंने भी पोजीशंस ली है एक प्रॉपर स्टॉप लॉस रखे, क्योंकि अगर ऐसी कोई खबर आती नहीं है डिम्पी तो गिरावट भी उतनी तेजी से आएगी, क्योंकि पहले बार भी ये स्टॉक उसी कारण से चला है। तो ये मेरे ख्याल से आने वाले एक दो हफ्ते में अगर ये खबर की पुष्टि आती नहीं है, कंफर्मेशन नहीं आता है, तो मेरे ख्याल से जो भी स्ट्रीम हम देख रहे हैं वो शायद वापस कंटिन्यू होने में दिक्कत रहेगी, तो वो बात ध्यान में रखें। तो ये मेरी तरफ से you know कॉशियस रहेगा कि जरा इस शेयर में थोड़ा सोच समझ के ही पोजीशंस ऐड करें।
ठीक है, थोड़ा सोच समझ के पोजीशंस को ऐड करें। ऐसे कुछ एक ट्रेड हम लगातार आपके सामने लेते आएंगे और इसको लेकर कितने बुलिश है हमारे मेहमान ये आपको बताते रहेंगे। आज आप अगर 12 बजे का शो देख रहे थे, हम तो खैर रोज़ ही करते हैं ऐसा कमाल। आप अगर आप 12 बजे का शो आज थे आप, तो हमने हमारे दोनों मेहमानों ने, विनय रजानी थे एचडीएफसी से और अजीत मिश्रा थे रेलिगेयर सिक्योरिटी से, ये कॉल उन्होंने दी थी हमको। एक सौ पैंतालीस रुपये का प्राइस डाला था, बोले ले लेना, चार जैन की कॉल है, टारगेट है दो सौ रुपया, एक सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस दिया था। अभी मैं उसके रेट आपको बताऊं ना तो उसका रेट है दो सौ तरतालीस रुपये, टू फोर्टी थ्री। इस पे लगाओ टारगेट हिट का ठप्पा और टारगेट सुपर हिट हुआ। बारह बजे की दी गई कॉल आपको ढाई तीन बजे फ्री करा दे, ऑलमोस्ट डबल हो जाए, करीब करीब एक सौ पैंतालीस वाली दो सौ पैंतालीस हो जाए, सौ रुपया, पचास का लॉट है, पाँच हज़ार रुपये आ गए। तो इससे कम इन्वेस्ट, पाँच सात हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट कुल मिला के जितना पैसा लगाया उतना पैसा रिटर्न होके आ गया। लगाइए इस पर ठप्पा टारगेट हिट का। और ये सुपर हिट कॉल आज हमारे दो मेहमानों ने दी, अजीत मिश्रा और विनय रजानी। इन दोनों एक ही तरफ थे और दोनों का मानना था कि सेकंड हाफ में बाजार चलेगा और आपके सामने चलता हुआ दिखा। क्या शानदार कॉल हमारे दोनों मेहमानों ने दी है। प्रियंका?
बिल्कुल, चलिए यही तो कोशिश है हमारी डिम्पी की, लगातार कॉल्स ऐसी बताएं कि हमारे व्यूअर्स का फायदा हो। लेकिन आज कुछ स्टॉक्स जो अलग ही चाल चल रहे हैं उसमें से एक गुजरात गैस भी है। गुजरात गैस में जो जोरदार तेजी देखने को मिल रही है, क्या वजह है? ये एक बड़ा अंडर परफॉर्मर भी है। अगर आप पीएसयू स्पेस में देखें as compare to other PSU stock, city gas distribution में आई है, लेकिन जिस तरह के रिटर्न इसने 2023 में देखा, जो चाल चली ही नहीं। अब ये जो एकाएक मूव आ रही है, इसके पीछे रीजन क्या है? सौमीत एक रिसर्च लेकर आए, आइए सौमीत से जुड़ते हैं, उनसे बात करते हैं। सौमीत बताएं।
गुजरात गैस में जो ये मूव देखने मिला, इसके पीछे का रीज़न मेनली यही है कि जो सऊदी अरामको है उन्होंने प्रोपेन के जो प्राइसेस है वो 10 डॉलर से बढ़ा के 620 डॉलर पर मेट्रिक टन का कर दिया है। अब प्रोपेन के प्राइसेस बढ़ने से क्या होते हैं कि जो प्रोपेन का लैंडिंग कॉस्ट है इंडिया में वो भी बढ़ जाता है। उसके उसका कॉस्ट जो इंडिया में हो रहा है वो करीब फोर्टी सिक्स रुपीज़ पर यूनिट का हो रहा है, बट उसके सामने जो उसका कॉम्पिटिटिव फ्यूल है जो कि गैस, जो कि गुजरात गैस सप्लाई करता है, उसके प्राइसेस कम है। अब गुजरात गैस का जो गैस सोर्सिंग कॉस्ट अगर आप देखेंगे तो वो थर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास है, तो करीब सात रुपए का डिस्काउंट पे गुजरात गैस का गैस मिल रहा है। तो इसी कारण जो वॉल्यूम्स प्रोपेन में पहले शिफ्ट हुए थे वो वापस से गुजरात गैस की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं। अब इसका क्या बेनिफिट होगा गुजरात गैस को? सबसे पहले वॉल्यूम ग्रोथ देखने को मिलेगा और सेकेंडली चूंकि प्रोपेन के प्राइसेस सात रुपए से फिर भी एक्सपेंसिव है, तो जो मार्जिन गुजरात गैस अर्न करेगा इन वॉल्यूम्स पे वो भी काफ़ी स्ट्रांग हो सकता है। तो डबल काइंड ऑफ टेलविंड देखने मिल रहा है हमें गुजरात गैस के लिए, एक तो वॉल्यूम शिफ्ट, दूसरा मार्जिन टेलविंड। अब इससे ये भी पता चल रहा है कि आगे चल के भी अगर गैस के प्राइसेस एक लोअर लेवल पे सेटल होते हैं और क्रूड के प्राइसेस अगर 76 77 डॉलर के आसपास रहते हैं, तो इसका मतलब जो पहले जितना भी वॉल्यूम शिफ्ट देखने को मिला था हमें प्रोपेन की तरफ, वो सारा वापस गुजरात गैस को मिल सकता है, जिसकी वजह से कंपनी की अर्निंग्स भी अच्छी आ सकती है और वो भी स्टेबल मार्जिन और स्टेबल वॉल्यूम के साथ। इसी कारण हमें ये अपमूव देखने मिला है गुजरात गैस के शेयर प्राइसेस में अभी।
ओके, सो ये रीजन है जिसके वजह से आप गुजरात गैस में एक बड़ी मूव देख रहे हैं। और टेक्निकली कितना सपोर्ट करेंगे इसको? न्यूज़ तो फंडामेंटल हमें आ, बता दी सौमीत ने, एक बार इसके टेक्निकल्स भी चेक कर लेते हैं, श्रीकांत से समझते हैं। श्रीकांत, आज पाँच साढ़े पाँच परसेंट की मूव है, सस्टेन करती नहीं है स्टॉक में मूव। आप इस पर क्या व्यू बना रहे हैं? जो प्रॉफिट हो रहा है एक बार के लिए उसमें निकल जाए, या फिर ये जो मॉरबी में जो प्राइसेस हाइक हुए हैं उसका इंपैक्ट कुछ दिन और स्टॉक प्राइस में देखने को मिल सकता है और इसे होल्ड करें अभी?
Uh, बिल्कुल, इनफैक्ट प्रियंका, अगर आप uh, ये पर्टिकुलर स्टॉक के वॉल्यूम्स और डिलीवरी बेस्ड वॉल्यूम को अगर ट्रैक करते हैं, और जैसे हम एक रेगुलर बेसिस पे वॉल्यूम्स को ट्रैक करते रहते हैं, उसमें अगर आप देखेंगे तो पिछले तीन या चार दिनों से इसमें जो डिलीवरी बेस्ड वॉल्यूम थे वो लगातार बढ़ते जा रहे थे और इसी वजह से हमें लग रहा था कि शायद इस स्टॉक में कुछ ना कुछ हलचल हो सकती है। लेकिन जैसे आज एक्टिविटी देखी है, ये एक्सपेक्टेड नहीं था, लेकिन आज उतना मोमेंटम देखने मिला है और इनफैक्ट आज पूरे मार्केट में वैसे में मोमेंटम देखने मिल रहा है। प्योरली बेस्ड ऑन टेक्निकल्स अगर इस स्टॉक को देखें तो मुझे लगता है कि यस, इसमें काफी सारा अंडर परफॉर्मेंस था as compare to other PSUs.
वैसे कई सारे न्यूज फ्लोज भी थे कि जिसकी वजह से स्टॉक नीचे था, लेकिन अभी मुझे लगता है कि इन्हीं पर्टिकुलर पॉजिटिव न्यूज फ्लो के वजह से इसमें अच्छी खासी बाइंग आई है, थोड़ी शॉर्ट कवरिंग भी होगी और ये स्टॉक मुझे लगता है कि वापस से एक बार 530 के लेवल्स के करीब आ सकता है, जहां पे इसने मैक्सिमम वक्त गुजारा है। तो करंट लेवल से भी मुझे लगता है कि अगर कोई पोजीशन है तो उसे होल्ड करके रखें, 530 के करीब आप मुनाफा वसूलने की कोशिश करें और अगर करंट लेवल से अगर कोई लॉन्ग पोजीशन बनानी है तो फिर यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस रखने पड़ेंगे एट अराउंड 465 जो आज के लोज है। तो इन्हीं स्टॉप लॉस के साथ पचास रुपए का टारगेट करंट लेवल से दिख रहा है।
ऑल राइट, ठीक है, तो यहाँ से भी ऊपर के लेवल्स देखते हैं, आप स्टॉप लॉस लगाएं और होल्ड करें अपनी पोजीशन को। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। एक खास खबर अपने व्यूअर्स को बता दें, क्योंकि ET now Swadesh अपने सभी व्यूअर्स के लिए चाहता है कि वो एक फाइनेंशियल पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट करें और सुंदरम म्यूचुअल फंड के साथ एक खास इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है निवेश डे। और ये मुहिम देश के सभी लोगों को एक डिसिप्लिन वे से लगातार अपने पर्सनल फाइनेंस पोर्टफोलियो को बनाने में मदद करेगी। ET now Swadesh और सुंदरम म्यूचुअल फंड के साथ जुड़िए, सीखिए कि कैसे म्यूचुअल फंड में एसआईपी करके आप अपने फाइनेंशियल फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं। हर महीने की पांच तारीख को ET now Swadesh पर देखिए निवेश डे। छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, जल्द वापस हाजिर होते हैं।
से स्वागत है। बाजार ने रफ्तार और बढ़ा ली है और Nifty का नया पिन कोड हम कह रहे हैं बाईस हजार है, लेकिन फ्यूचर्स में यह आंकड़ा दिख गया है। फ्यूचर्स में Nifty ने बाईस हजार का आंकड़ा पार कर भी लिया है। और बाजार की आज की तेजी तेजी के पीछे बड़ी वजह यह कि जो वेटेज के हिसाब से जो बड़े शेयर्स कुछ हैं वहां से सपोर्ट अच्छा निकल के आ रहा है। और रिलायंस इस वक्त दिन के ऊपरी स्तर पर कारोबार कर रहा है। छब्बीस सौ रुपए का लेवल फिर से अचीव कर लिया है रिलायंस के शेयर ने। पिछले महीने भर में हम देखते हैं कि करीब 10 परसेंट के आसपास की तेजी रिलायंस के शेयर में हमें देखने को मिली है। लेकिन आज हम ये कह सकते हैं कि पूरी की पूरी जो तेजी है उसके पीछे IT stocks का बहुत बढ़िया हाथ है। कंजम्पशन वाले भी शेयर काम कर रहे हैं। ऑटो में भी हम देख रहे हैं कि अगर टाटा मोटर को अगर आप स्पेसिफिकली देखें तो वहां पर अच्छी तेजी बनी है। आठ सौ रुपए का आंकड़ा पिछले हफ्ते टाटा मोटर्स ने पार किया था। अविनाश जी, दो शेयरों पर आपसे मैं राय जानना चाहूंगा, दोनों Nifty के ही पार्ट हैं। एक तो आप आईटीसी पर व्यू दीजिए, क्योंकि हमने 425 रुपए के आसपास तक के स्तर देखे, अब वहां से धीरे धीरे करके ये शेयर ना 470 रुपए के आसपास फिर से आ गया है। तो आपको लगता है कि आईटीसी की जो सुस्ती है वो कहीं ना कहीं अब खत्म हो गई, फिर से एक तेजी की चाल दिखाएगा और जो पिछला हाई था इसका पांच सौ रुपए के आसपास वाला उसको पार करेगा। और दूसरा टाटा मोटर्स पर व्यू दीजिए कि आठ सौ रुपए के आसपास अब ये शेयर वैल्यूएशन के हिसाब से कैसा है? चाल तो गजब की रही है, Nifty का इकलौता स्टॉक है जो पिछले साल डबल हुआ है, लेकिन क्या अभी भी इस पर भरोसा उतना ही करके चले अगर किसी को नया निवेश करना हो तो?
नहीं बिल्कुल, देखिए अगर हम पहले आईटीसी की बात करें तो अभिषेक मुझे लग रहा है कि देखिए वैल्यूएशंस 25-26 टाइम पे आईटीसी ट्रेड कर रहा है, काफी अट्रैक्टिव है अगर हम अगले एक साल की बात करें। और सबसे बड़ी बात कि you know cigarette business में अच्छा वॉल्यूम ग्रोथ कंपनी ने रिकॉर्ड किया है, प्लस FMCG बास्केट का जो इनका प्रोडक्ट कैटेगरी है वो काफी स्ट्रांग है, काफी बड़े ब्रांड्स है। तो मुझे लग रहा है कि अर्निंग्स ग्रोथ इस साल काफी अच्छी आने की उम्मीद है। तो डेफिनेटली आने वाले 6 से 12 महीने में वॉल्यूम ग्रोथ अगर ठीक ठाक रहता है तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपको you know जो पुराना नया हाई था वो आने में कोई दिक्कत नहीं रहेगी। हालांकि देखिए दूसरे FMCG कंपनीज के मुकाबले में आईटीसी थोड़ा सा लैगार्ड है, बट फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग है। जिनको थोड़ा सा लंबी अवधि के लिए शेयर खरीदना है 12 से 15 महीने के लिए, इसमें डेफिनेटली एक पोजीशन आप बना सकते हो। डेफिनेटली रिस्क रिवॉर्ड अच्छा लग रहा है, बट थोड़ा सा पेशेंस चाहिए। दूसरी का स्टॉक जो आपने कहा टाटा मोटर्स, मुझे लग रहा है कि मोमेंटम बहुत स्ट्रांग है। तीसरी तिमाही के नंबर तो बहुत ही तगड़े आएंगे, प्लस उसके बाद जनवरी टू मार्च का जो क्वार्टर होता है वो टाटा मोटर्स के लिए एक बम्पर क्वार्टर माना जाता है, क्योंकि पैसेंजर कार्स, कमर्शियल व्हीकल्स, उसके बाद इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, जेएलआर का धंधा, ये सारा कुछ मेरे ख्याल से आपको अच्छी मात्रा में देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, कंपनी ने कहा है कि वो अभी फ्री कैश फ्लो जनरेटिंग वाली कंपनी बनी है। जेएलआर का भी बिजनेस काफी स्ट्रांगली वेल पोजिशनड है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में और 3-4 नए मॉडल्स वो आने वाले साल में लॉन्च करने वाली है। तो मुझे लग रहा है कि देखिए 800 रुपया तो एक you know definitely एक नियर टर्म का टारगेट बनता है, बट अगर किसी को साल डेढ़ साल का नजरिया लेना है तो मेरे ख्याल से करंट प्राइस काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। 780, 785 में आप एक्यूमुलेट करिए, करीबन सवा आठ सौ, साढ़े आठ सौ का टारगेट प्राइस अगले 12 से 15 महीने में पॉसिबल लग रहा है, क्योंकि अर्निंग्स रिकवरी बहुत स्ट्रांग होगी। और सबसे बड़ी बात जो कमर्शियल व्हीकल है वहां पे हमको लग रहा है कि कम से कम 25-30% का ग्रोथ एफ वाई ट्वेंटी फाइव में भी रिकॉर्ड करने की पॉसिबिलिटी टाटा मोटर्स को रहेगी। तो इसमें डेफिनेटली एक अच्छा बाय का अपॉर्चुनिटी दिखता है। थोड़ा टाइम फ्रेम लंबा रखिए तभी पैसा बनेगा।
जरिया थोड़ी सी लंबी अवधि का रखना होगा और स्टॉक थोड़ा सा नीचे आए, सात सौ अस्सी रुपये के आसपास आए तो एक बेहतर आपको एंट्री पॉइंट मिल जाएगा टाटा मोटर्स में निवेश करने को लेकर। लेकिन चूंकि बाजार रिकॉर्ड ऊंचाई पर कारोबार कर रहा है, sensex पहली बार साढ़े बहत्तर हज़ार के ऊपर है। निफ्टी मिड कैप की बात करें तो छियालीस हज़ार छः सौ का आंकड़ा हमने पहली बार देखा है। तो रिकॉर्ड ऊंचाई पर डीलिंग रूम्स का माहौल क्या है? आज चूंकि साल का पहला दिन भी है, आ, किन स्टॉक्स को लेकर चर्चाएं हैं ये बताने के लिए हमारे सहयोगी शरद दुबे जुड़ गए हैं। शरद, बताइए कौन सी खबरें गर्म हैं?
जी बिल्कुल, सबसे पहले जो है रूट मोबाइल फोकस में रहने वाला और यहाँ पे जो है हमारे जो डीलर्स के साथ बातचीत हुई है, जहाँ से पता चला है कि दो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस और चंद एच एन आई इन्वेस्टर्स में जो है बाइंग देखने मिल रही है इस काउंटर पे। अगर वॉल्यूम्स की बात करें तो almost five times twenty day average volumes पे आ रही है और स्टॉक का आज एक इंपॉर्टेंट लेवल टच किया है अपने ट्वेंटी मंथ हाई लेवल्स को। अगर डी आईज ऑलरेडी देखें जो इन्वेस्टेड है कंपनी में, तो सब शेयर होल्डिंग पैटर्न में हमें दो बड़े दिग्गज नाम मिले। एक एबेकस ग्रुप है जो सुनील सिंघानिया द्वारा प्रमोटेड कंपनी है और दूसरा है ICICI Pru mutual fund. Channel checks में भी यहाँ पे इंडस्ट्री बज में हमें पता चल रहा है कि जो फोर्थ क्वार्टर होगी यहाँ पे कंपनी को एक बड़ी डील जो है कंप्लीट हो सकती है और वो डील की जो है कह सकते हैं क्लोजर फोर्थ क्वार्टर में देखने मिल सकती है। इसके अलावा इस समय जो है कॉन्ट्रैक्ट रीनेगोशिएशंस भी होता है कैलेंडर ईयर के लिए और उसके आगे जाते हुए भी, तो उसके कारण स्टॉक में वॉल्यूम्स देखने मिल रही है। ओवरऑल एफ आईज भी थोड़ी जो है अपनी स्टेक बढ़ाए इस स्टॉक में पिछले तीन से चार क्वार्टर में और इम्पोर्टेंटली स्ट्रीट का मानना है कि वैल्यूएशंस अभी अट्रैक्टिव है। तो इसमें जो है रूट मोबाइल फोकस में रहने वाला है, जहां पे थोड़ी बाइंग एच एन आई और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन से देखने मिल रही है।
ठीक है, बहुत बढ़िया रूट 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 मोबाइल आपने दिया। ये बहुत ही स्पीड से चलने वाला शेयर है। बस मैं इसके बारे में एक ही चीज़ का आगाह कर दूं आपको, चार परसेंट दास तेज है। इसका आप एक बार मंथली और इसका ईयरली चार्ट दिखा सकते हो रूट मोबाइल का। ये तो सिर्फ आज ही आज का है, एक बार मंथली दिखाना और फिर ईयरली भी दिखा देना। बत्तीस हज़ार का वॉल्यूम है, थोड़ा वॉल्यूम कम है, स्पीड जल्दी पकड़ता है। ये एक मंथ का इसका चार्ट है आठ परसेंट, और इसका ज़रा ईयर भी दिखा दो एक बार, अगर ईयर दिखा सकते हो तो। ये थर्टी सेवन परसेंट। ये एक तरफ की स्पीड पकड़ता है और आपको कभी मौका भी नहीं देगा नीचे आने का। तो इसलिए जो खबर जो आपको शरद बता रहे हैं उसका अच्छे से एनालिसिस कीजिएगा। आ, मैं बोलूँगा मैं थोड़ा पाँच सात मिनट और लेट हुआ हूँ। अगर मैं पाँच सात मिनट पहले एक शेयर आपके सामने रखता तो शायद ज़्यादा बड़ा बेनिफिट होता उसके अंदर। उस शेयर का नाम है जी एंटरटेनमेंट। श्रीकांत जी आप देख ही रहे होंगे, आपकी शीट में भी ब्रेकआउट कैंडिडेट वापस से बन गया होगा। सर ये उसी जगह से वापस जा रहा है जिस जगह पर खबरें अपने चरम पे थी कि 21 तारीख को इनका फैसला आ जाएगा। जी एंटरटेनमेंट दिखाई स्क्रीन पर। शेयर के अंदर साढ़े चार परसेंट तक की मूवमेंट आ चुकी है, डेज हाई पे है विद वॉल्यूम। ये 300 हो जाएगा सर कल तक। मेरे को जो स्पीड इसकी लग रही है ना, मेरे को तो देख के लग रहा है कल परसों ही 300 कर देगा ये तो।
बिल्कुल डिम्पी, इनफैक्ट जो भी इसमें टेक्निकल फॉर्मेशन अभी बन रहा है और अगर आप इसके वीकली मंथली चार्ट्स को देखते हो तो काफी क्लियरली एक बात समझ में आती है कि इसमें जो इसकी जो रेंज है, ट्रेडिंग रेंज है, वो काफी एक्सपेंड हो गई है। And most of the time इसने ऐसा किया है कि ये स्टॉक 240 250 हुआ है और उतनी ही बार वो 290 295 के करीब गया है। तो मोस्टली अगर मैं ऐसे कुछ फॉर्मेशंस देखता हूँ तो मुझे ओवरऑल लाइक मेरा व्यू ऐसे बनता है कि ये इवेंचुअली अब इसकी अपवर्ड बाउंड्री को क्रॉस करके आगे निकलेगा। इस बार के अगर आप फॉर्मेशन को देखें तो प्राइस में एक्सपेंशन हो रहा है लेकिन वॉल्यूम्स नहीं बढ़ रहे हैं। उसका मतलब ये है कि अभी शायद इसमें जो सेलर्स हैं वो ड्राई हो चुके हैं।
तो करंट लेवल से बिल्कुल मुझे लगता है कि ये स्टॉक 300 के लेवल्स को क्रॉस करते हुए 320 के इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के करीब आ सकता है बेस्ड ऑन लाइन चार्ट्स। और अगर ये काफी अगर यहाँ से अगर और सस्टेनेबिलिटी का फॉर्मेशन बनाता है तो शायद 350 के भी लेवल्स हम देख सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि एटलीस्ट कम से कम 300 और 320 के टारगेट्स के लिए करंट लेवल से भी इसे खरीद के चले और स्टॉप लॉस यहाँ पे रखे अराउंड 274 का, तो दस रुपए का स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, लेकिन टारगेट्स 300 और 320 के नजर आते हैं।
ठीक है, मैं तो होप करता हूँ कि सर 300 320 का टारगेट है, अभी तो खबर नहीं आई है। हालांकि खबर के लिए एक महीने का समय दिया गया था इनको, 21 दिसंबर से 21 जनवरी आप खबर मान के चलिए। आज है एक तारीख, तो अभी तो 20 दिन है खबर आने में भी, लेकिन 20 दिन पहले कौन है इसको जो खरीद रहा है? 20 दिन पहले कैसे प्लूटस ने इसको खरीदा? प्लूटस म्यूचुअल फंड है, एक कंपनी है, फंड हाउस है, उसने बाकायदा इसके अंदर खरीदे हैं शेयर। मैं हालांकि संख्या भी भूल गया कितनी है, 4-5 दिन पहले अगर आप चेक करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। तो कुछ ना कुछ तो पक रहा है जी एंटरटेनमेंट में इस बार, डिसाइसिव ऐसा लग रहा है इस बार के वॉल्यूम को देखते हुए। Let's see, let's hope investors की जीत हो। मेरा तो सिर्फ मानना है इन्वेस्टर्स की जीत होनी चाहिए। आगे कंपनी को सोचना गंभीरता से अपने आप पड़ेगा, खासकर मिस्टर गोयनका को। आगे बढ़ते हैं, एक शेयर मेरे को और पता करना है, वो अपने मेहमान से मैं पता कर लेता हूँ, सुमित मूलचंदानी से। आ, सुमित जी, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस का हुआ है ब्रेकआउट, और ब्रेकआउट बहुत ज़ोरदार है, क्या ये चलेगा और चलेगा?
सॉरी डिम्पी जी, बिल्कुल देखिए जो 540 का जो जोन था वो बहुत एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। पिछले 4-5 सेशन भी आप देखेंगे तो वहां पे रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, लेकिन जो आज की कैंडल बनी हुई है बिल्कुल बहुत अच्छा एक ब्रेकआउट फ्रेशली आया हुआ है। तो जिनके पास होल्डिंग है आप यहाँ पे बने रहिए, एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए आज के ही लो का, दैट इज अराउंड 538। तो मुझे लग रहा है कि ये अपसाइड में अभी भी मोमेंटम बना सकता है फॉर द लेवल्स ऑफ 620।
ठीक है, तो आप होल्ड भी कर सकते हैं। जिनके पास होता है ना सौदा और इस तरह का मूवमेंट आता है उनको ज़्यादा अच्छा एंजॉय करने को मिलता है। अब ये कहना हमारे पास भी धर्म संकट जैसी सिचुएशन आ जाती है, 5-6% शेयर चला होता है, कैसे पूछें, फिर भी मन पे पत्थर रख के पूछ ही लेते हैं आपके लिए कि भाई कैसे बाय करें। लेकिन मैं समझ सकता हूँ एनालिस्ट की उस समय की दुविधा कि वो कैसे बोल दे। तो क्या कहता है वो आपसे होल्ड कह देगा या तो बाइंग ऑन डिप्स बोलेगा या तो कोई लेवल्स बताएगा आपको। आप थोड़ा मनोभाव को भी समझिए, ठीक। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद तुरंत लौट रहे हैं।
ET now Swadesh पर अब है ना सिर्फ मार्केट की बारीकियाँ, बल्कि है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत। आज ऑटो पैक से आप एक डिसअपॉइंटमेंट देख रहे हैं। इनफैक्ट ऑटो ड्रैगर भी है इस वक्त और ऑटो सेल्स नंबर्स दिसंबर मंथ के आए हैं। थोड़ी म्यूटेड परफॉर्मेंस हो सकती थी क्योंकि मिड दिसंबर से लेकर मिड जनवरी तक ऑस्पिशियस ओकेजन भी नहीं था, ये हमें सृष्टि पहले भी बता रही थी। एक बार समझ लेते हैं क्विकली सृष्टि से कि कहाँ कहाँ डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली और शार्प रिएक्शन स्टॉक्स पे दिख रहा है। सृष्टि?
जी हाँ, इस बार लगभग सभी कंपनियों से हमें डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली है। हालाँकि आयशर मोटर्स वीईसीवी यानी कि कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट ने एक सरप्राइज ज़रूर किया है, पर ट्रैक्टर डिवीजन ने सबसे ज़्यादा निराशा हाथ लगी है, क्योंकि हम अपने दर्शकों को बता ही रहे थे कि ट्रैक्टर डिवीजन में कमज़ोर नंबर आएंगे, क्योंकि इंडिया के कई सारे इलाकों में जो है वो बारिश पूरी तरीके से नहीं हुई है, उसका एक असर था, रूरल में स्लो डाउन है, उसके चलते जो है हम गिरावट की उम्मीद कर ही रहे थे, पर कंपनीज ने बेहद तरीके से निराश किया है। एस्कॉर्ट्स और एम एन एम के जो नंबर्स हैं वो अनुमान से कमज़ोर तो हैं, पर 40 से 50% तक का गिरावट हमने देखने को मिला है इनके महीने दर महीने बिक्री के आंकड़े अगर हम देखें तो। वहीं बजाज ऑटो की बात करें तो टू व्हीलर सेगमेंट से भी थोड़ी सी निराशा अभी तक ज़रूर लगी है, जहां पे बजाज ऑटो के नंबर्स महीने दर महीने 19% गिरते हुए नजर आए हैं, पर उम्मीद से बहुत कमज़ोर नहीं है, क्योंकि एक्सपोर्ट्स के अगर आंकड़े देखें तो वहाँ पर थोड़ी सी स्थिरता ज़रूर देखने को मिली है। वहीं अगर मारुति सुजुकी और एम एन एम के नंबर्स हम देखें, हालांकि मारुति सुजुकी से हम कमज़ोर नंबर्स की ही उम्मीद कर रहे थे, क्योंकि कंपनी ने पहले ही बता दिया था कि उनका पूरा फोकस जो है अपनी इन्वेंट्री खाली करने पे होगा, होलसेल्स इतने अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, पर महीने दर महीने 19% की गिरावट ज़रूर है। हालांकि नंबर्स जो हैं हमारे अनुमान के मुताबिक है। वहीं एम एन एम ऑटोमोटिव की डिवीजन की बात करें तो देखिए एम एन एम ने ट्रैक्टर्स में निराश तो किया ही, पर ऑटो से भी थोड़ी निराशा हाथ लगी है, क्योंकि हमारी उम्मीद थी कि 69,000 यूनिट्स कंपनी बेचती हुई नजर आएगी, 60,000 पे ये आंकड़ा आते हुए दिखा है, तो वहाँ पे भी निराशा लगी, हाथ लगी है। और आखिरी में कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट ने चौके छक्के ज़रूर मारे हैं, क्योंकि आयशर मोटर्स वीईसीवी के जो नंबर्स आए हैं वो चौंका देने वाले हैं। महीने दर महीने इनकी जो बिक्री है वो 55% बढ़ती हुई नजर आई है। तो यहाँ पे अशोक लेलैंड और टाटा मोटर्स के नंबर्स भी ध्यान देने होंगे, क्योंकि आ, अगर सेगमेंट वाइज देखें तो कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट ने सरप्राइज ज़रूर किया है, वहीं ट्रैक्टर डिवीजन ने इस बार सबसे निराश किया है। तो ये कुछ आंकड़े हैं ऑटो सेल्स दिसंबर की बिक्री से।
राइट सृष्टि, शुक्रिया ये सारा आ, ये हमें प्रीव्यू, हमें ये रिव्यू देने के लिए कि कहाँ डिसअपॉइंटमेंट हुई और किस नंबर्स का अभी भी इंतजार है। लेकिन इस बीच आप बाजार को देखें तो पिछले 15 मिनट में जिन रिकॉर्ड लेवल्स के ऊपर हम पहुंचे, इक्कीस आठ सौ के ऊपर पहुंचे थे, वहां से सडन फॉल भी आया और लास्ट 15 मिनट्स में ऑटो पैक और ज्यादा वीक हुआ है जिसने ड्रैग किया है। इनफैक्ट आप अब इक्कीस सात सौ बीस के पास राउंड अबाउट 80 पॉइंट्स तक का, 80 हंड्रेड ऑड पॉइंट्स का निफ्टी पे स्लिपेज देख रहे हैं और ये कुछ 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 पंद्रह बीस मिनट में ही हुआ है। और इनफैक्ट बैंक्स भी एक ड्रैगर हुए हैं। जो स्टॉक्स जो वीक हुए हैं, जिन्होंने नीचे खींचा है बाजार को, उनमें आ, कुछ कंजम्पशन नेम्स भी है। इस वक्त आप देखें तो आ, जो लास्ट 15 मिनट्स में ड्रैग हुए हैं उसमें दूसरे स्टॉक्स में सन फार्मा जैसे स्टॉक्स, डिफेंसिव स्टॉक्स में ब्रिटानिया जैसे स्टॉक्स दिख रहे हैं। ऑटो पैक से महिंद्रा महिंद्रा वो तो वीक हुआ ही है, डेढ़ परसेंट अब गिरा है और फर्दर और गिर भी रहा है इस वक्त। मारुति सुजुकी आपको लाल निशान में स्लिप होता हुआ दिखाई दिया। बैंक्स में एक्सिस बैंक, ये सुबह भी बात हो रही थी कि स्ट्रेंथ लैक कर रही है वहां पर, और आप देखें तो एक्सिस बैंक हालांकि अटेम्प्ट भी कर रहा है थोड़ा सा फ्लैट टू पॉजिटिव काम करने का, लेकिन वहां से एक स्लिपेज आई है। स्टेट बैंक वीक हुआ है और इनफैक्ट ऑटो तो बड़े ड्रैगर आज के लिए हैं ही। आज स्ट्रेंथ जो दिख रही है वो IT stocks में दिख रही है और IT stock से ही आपको स्ट्रेंथ के आगे भी दिख सकती है। नैस्डैक बड़ा गेनर भी रहा है पूरे साल 2023 में, इनफैक्ट लास्ट में जिस तरह की मूव दिखाई है। और अब IT stocks Shrikant कैसे रीड करना चाहिए इन्हें, क्योंकि सेकंड वीक से आप देखें 12-13 से आपको IT biggies के नंबर शुरू हो जाएंगे। एक्सेंचर के नंबर की कमेंट्री हमें याद ही है, उन्होंने कोई पूरे साल की गाइडेंस कट तो की नहीं थी। एक बार के लिए व्यू यही बना है कि शायद इनका बॉटम आउट हो चुका है और इनके लिए अब बहुत ज्यादा नेगेटिव ट्रिगर्स है भी नहीं। आ, और ये जो अब एक मूव दिख रही है, क्या ये Q3 को हम डिस्काउंट कर रहे हैं नंबर्स को, कैसे रीड करेंगे आप?
तो देखिए, जैसे कि मार्केट में एक ब्रॉड बेस्ड तेजी बनी है तो मुझे लगता है कि उसी का बेनिफिट IT sector को भी मिल रहा है। साथ ही साथ रेट कट के ऊपर जो बातें हो रही है वहां पे भी अगर आप देखें तो काफी सकारात्मक न्यूज फ्लो बनते जा रहा है और इसी वजह से मुझे लगता है कि काफी selective buying Nifty IT index में या तो निफ्टी स्टॉक्स में बन रहा है। तो मुझे लगता है कि अभी भी इस मार्केट्स में हमें काफी सिलेक्टिव अप्रोच रखना है, because कई सारे ऐसे स्टॉक है कि जहां पे upside is very very limited, जैसे कि टीसीएस है या तो एचसीएल टेक्नोलॉजीज है, ये ऑलरेडी अपने फेयर वैल्यूज को क्रॉस करके उसके ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जब तक इनकी रिजल्ट्स, इनकी कमेंट्री जब तक नहीं आती है, तब तक मुझे लगता है कि थोड़ा इनमें जो मोमेंटम देखने मिलेगा वो एक रेंज के अंदर ही देखने मिलेगा। Yes, there are few stocks like Infosys है या टेक महिंद्रा है कि जहां पे हमें लगता है कि इन लेवल से भी कम से कम 10 से 15% की अपसाइड बाकी है। तो आप स्टॉक स्पेसिफिक व्यू रखें और स्टॉक स्पेसिफिक व्यू के बेसिस पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट का व्यू रखें, क्योंकि यहाँ पे ट्रेडिंग करना मुझे लगता है कि काफी डिफिकल्ट हो सकता है ट्रेडर्स के लिए। शायद स्टॉप लॉसेस ट्रिगर्स हो सकते हैं, क्योंकि अगर मार्केट वीक होता है तो सबसे पहले नीचे आने वाला अगर कोई सेक्टर होता है तो वो IT होता है। तो इसी वजह से मुझे लगता है कि इसमें आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, ट्रेडिंग करने के लिए बाकी और भी कई सारे सेक्टर्स हैं, मुझे लगता है कि वहां पे फोकस करना जरूरी है।
श्रीकांत जी का। लेकिन अगर बाजार पर नजर डालें तो ऊपरी स्तर से निफ्टी 100 अंक आकर नीचे कारोबार कर रहा है और अगर आप फंडामेंटली कुछ अगर निराशाजनक खोजने जाएंगे बाजार में शायद आपको नहीं दिखेगा। आज तो वैसे भी यूएस मार्केट बंद है तो वहां से भी कुछ शाम को मार्केट के लिहाज से कुछ क्यूज आने वाले नहीं है। लेकिन जो शेयर बाजार को स्ट्रेंथ देने का काम कर रहे थे पिछले कुछ हफ्ते से हम अगर कहें तो आज वहां पर हम प्रॉफिट टेकिंग देख रहे हैं। आप उसमें दिग्गज एचडीएफसी बैंक को देख लीजिए जिसका कि निफ्टी में अच्छा खासा 14% के आसपास का वेटेज है, बैंक निफ्टी में करीब करीब 30% के आसपास का वेटेज है।
आज वहाँ पर प्रेशर है। एचडीएफसी बैंक आप देखिए पौने परसेंट नीचे आकर कारोबार कर रहा है दिन के निचले स्तरों के आसपास। रिलायंस छब्बीस सौ रुपए का लेवल अभी थोड़ी देर पहले हम डिस्कस कर रहे थे। रिलायंस ने अपनी तेजी ऊपर से गंवाई है और अब ये शेयर आप देखेंगे थोड़ा सा नीचे आकर कारोबार कर रहा है। हालाँकि अभी भी आपको हरे निशान में जरूर दिखेगा, लेकिन हल्के से गेंस वहां पर हैं। पच्चीस सौ सत्तासी रुपए के आसपास का भाव है। और तीसरा शेयर हम बात करें तो वो है एसबीआई का, जहां से थोड़े से प्रेशर आज हम देख रहे हैं इस वक्त बाजार में। निफ्टी इस वक्त है, निफ्टी बैंक की बात करें तो 109 अंक नीचे कारोबार कर रहा है निफ्टी बैंक। हालाँकि अभी भी अगर आप ब्रॉडर मार्केट देखेंगे तो वहां से आपको बहुत कोई कमजोरी के संकेत नहीं दिखेंगे। उसकी बड़ी वजह यह है कि मिड कैप इंडेक्स रिकॉर्ड ऊंचाई पर ट्रेड कर रहा है। छियालीस हजार पांच सौ के आसपास के स्तर आपको मिड कैप इंडेक्स पर दिखेंगे। इसके चलते एडवांस डिक्लाइन का रेशियो अभी भी बुल्स के फेवर में है, लेकिन कहीं ना कहीं जो बड़े शेयरों से मूड खराब हो रहा है उसके चलते आपको इंडेक्स पर प्रेशर आता हुआ दिख रहा है। सुमित जी, अगर कल के सत्र के लिए किसी कुछ बीटीएसटी करना हो तो आपके रडार पर कौन से शेयर आ रहे हैं, बीटीएसटी या फिर एसटीबीटी, जो भी ट्रेड आपको दिख रहा है सर बताइए।
जी, अभी तो H D F C bank मुझे थोड़ा सा नेगेटिव लग रहा है। जैसे कि आपने देखा कि प्रेशर दोनों इंडाइसिस में आया है लेकिन बैंक्स में ज़्यादा आया है। तो परसों के सेशन में काफ़ी एक अच्छा inverted hammer type of formation था और आज का क्लोजिंग, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि एस टी बी टी करना चाहिए। करंट मार्केट प्राइस है 1695, मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 1720 का। मुझे लग रहा है कि ये नीचे 1665 तक भी डाउन साइड पॉसिबल है, तो मैं यहाँ पे एक एस टी बी टी लेना चाहूँगा।
सत्रह सौ बीस रुपए का स्टॉप लॉस एचडीएफसी के लिए और सोलह सौ पैंसठ रुपए के आसपास तक के टारगेट्स ये सुमित जी की तरफ से। श्रीकांत जी, आपकी नजर कहां पर है बाजार में? आपको भी कोई बीटीएसटी या फिर एसटीबीटी जो रिकमेंड करना बताएंगे सर?
बिल्कुल, तो यहाँ पे आ, मुझे लग रहा है कि गुजरात गैस ये एक स्टॉक है जिसमें हम लॉन्ग की पोजीशंस बना सकते हैं। काफी अच्छे वॉल्यूम्स हुए हैं, हायर लेवल्स पे 495, 496 के लेवल्स हमने आज के दिन में देखे, लेकिन करेक्शन में वापस से 480, 82 के करीब आ चुका है। तो करंट लेवल से अगर इसमें पोजीशन बनाते हैं तो 477 या 474, मैक्सिमम 474 का स्टॉप लॉस रखें, करंट लेवल से लॉन्ग करें। मुझे लगता है कि ये स्टॉक वापस से एक बार 500, 520 के लेवल्स दिखा सकता है। तो गुजरात गैस को, गुजरात गैस स्टॉक को बीटीएसटी के बेसिस पे लॉन्ग किया जा सकता है।
500 520 के लक्ष्य गुजरात गैस के लिए ये श्रीकांत जी की तरफ से। अविनाश जी, आरईसी और पीएफसी को आप देखिए, बाजार का मूड चाहे जो भी हो, इनकी चाल एक तरफा है और बाकी निवेशकों का मैं नहीं कह सकता, लेकिन मेरा कहीं ना कहीं धैर्य अब जवाब दे रहा है इस तेजी को देख के। कई बार बिकवाली को देख के धैर्य जवाब देता है कि अच्छा शेयर से निकल जाए, और अब ये तेजी को देख के धैर्य जवाब दे रहा है कि कितनी तेजी होगी। सवा चार सौ रुपये भाव हो गया आरईसी का, मतलब कि करीब करीब साढ़े तीन गुना ये शेयर साल भर में चल गया आरईसी का। पीएफसी का भी वही हाल है, चार सौ रुपये के आसपास का ये भी है।
अविनाश जी, प्रॉफिट टेकिंग करने में कोई हर्ज तो नहीं है, या फिर आपका कन्विक्शन इतना ज्यादा है कि नहीं बने रहें, स्टॉप लॉस अपने ट्रेल करते रहें, उसको सुरक्षित करते रहें समय समय पर?
देखिए, मुझे लग रहा है कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन और पावर फाइनेंसिंग कंपनीज जो है वो गिने चुने प्लेयर्स है और मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत मुनाफा वसूली तो डेफिनेटली इन्वेस्टर्स करेंगे, क्योंकि you know इतनी बड़ी अपसाइड साल भर में हुई है बहुत पीएफसी के लिए एज वेल एज आरईसी के लिए। लेकिन जो अभी भी बिजनेस स्ट्रक्चर है वो F Y twenty four twenty five के लिए, यानी आने वाले साल के लिए काफी अच्छा लग रहा है। मेरे ख्याल से आरईसी के पास बहुत ही अच्छी ऑर्डर बुक है। अगर पीएफसी की बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी मुझे लगता है कि आने वाले साल में भी बहुत अच्छी रहेगी, तो यहाँ पे निवेशित रहना चाहिए। मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत मुनाफा वसूल इन्वेस्टर्स करें, लेकिन लंबा नजरिए के लिए अगले 12 से 15 महीने के लिए हमको लग रहा है कि ग्रोथ मोमेंटम जो है वो इस सेक्टर में काफी तगड़ा रहेगा। और उसी कारण से आप देख रहे हैं कि बाजार चाहे कितना भी वोलेटाइल हो, ऐसे शेयर्स में बिल्कुल कोई गिरावट या कोई you know मंदी का you know signal दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पे क्लियरली जो बायर्स आ रहे हैं वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स आ रहे हैं और मेरे ख्याल से ऑब्वियसली आने वाले 12-15 महीने में जो आउटलुक है वो काफी पॉजिटिव है। तो यहाँ पे होल्ड करें, कोई भी गिरावट अगर आती है तो खरीदने के मौके समझने चाहिए और अभी इमीडिएटली ना बेचे। मुझे लग रहा है कि 12-15 महीने में और भी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड आपको मिल सकता है।
लेकर पीएफसी को लेकर ये व्यू। श्रीकांत जी, आप जरा ना गेल को देखिए, आज ये नई ऊंचाई पर पहुंचा है, बावन हफ्ते की एक सौ सत्तर रुपए के आसपास गेल भी पहुंच गया। हालांकि हम कहते हैं कि गेल स्लो मूवर है, लेकिन पिछले महीने की जो रफ्तार रही है वो बड़ी अच्छी रही है। गेल में आपको लगता है कि बीटीएसटी ट्रेड कर सकते हैं क्या
सॉरी, अगर इस पर्टिकुलर, हाँ, अगर ये पर्टिकुलर स्टॉक के मोमेंटम को देखें तो इसमें एक हमने अनयूजुअल एक्टिविटी देखी है, बिकॉज इतने स्पीड से और इतने लॉन्गेस्ट मूव को दिखाना गेल के लिए हमने देखा था कि पास्ट में कभी भी पॉसिबल नहीं था, लेकिन इस बार मुझे लगता है कि एक स्पेसिफिक इंटरेस्ट इसमें डेवलप हुआ है।
श्रीकांत जी?
यस, हायर लेवल्स पे ये 170 के करीब था, अभी 166 के करीब आ चुका है। हमें लगता है कि मार्केट वॉलेटाइल ही रहेगा, uh, इसमें शायद कुछ करेक्शंस बन भी सकते हैं, लेकिन जो कुछ एक स्टॉक जहाँ पे मोमेंटम काफी स्ट्रांग है, हमें लगता है कि उन्हें हम लॉन्ग करके भी चल सकते हैं। तो करंट लेवल से अगर 166 के करीब अगर ये स्टॉक मिल रहा है तो इसे लॉन्ग करें, स्टॉप लॉस रखें यहाँ पे आज के लोस का 162 का स्टॉप लॉस हम रख सकते हैं। टारगेट्स नजर आते हैं यहाँ पे 174 से लेकर 175।
हम्म।
देखिए मार्केट्स ना अपने लेवल्स को कैसे प्ले करता है, आपको मैं सिर्फ एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। आप देखिए अड़तालीस हज़ार के लेवल पे, पहले ज़रा बैंक Nifty दिखाइएगा ज़रा, अड़तालीस हज़ार का सपोर्ट था, आज सुबह का लो लगा अड़तालीस हज़ार एक सौ चौंतीस का, उसको उसने ब्रेक किया। आज का हाई कितना, Nifty को दिखा रहे हो जब बैंक Nifty की चर्चा हो रही है तो बैंक Nifty का आज का हाई था अड़तालीस हज़ार चार सौ पचास, रेजिस्टेंस क्या है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ। तो ना तो रेजिस्टेंस तोड़ा ना अभी तक सपोर्ट तोड़ा, तो क्या किया इस बीच में इतना ज़बरदस्त शेक किया कि आपके दोनों तरफ के पैसे गए होंगे। इसलिए मैंने सुबह भी आपके सामने बात रखी थी, जो काम करो आप इंट्राडे करो, लेवल्स को रिस्पेक्ट करो। सत्तर पॉइंट तक का एफ I already आ चुके हैं, पाँच सात पॉइंट और लगता है आएंगे। इस पाँच सात पॉइंट में ज़्यादा से ज़्यादा बाईस हज़ार, बाईस हज़ार दो सौ तक लगता है। अगर आप वेव वगैरह को मानते हो, वेव थ्योरी कई बार होती है, तो आप कई एनालिस्ट इसके बारे में जिक्र कर रहे हैं कि बाईस हज़ार दो सौ के आसपास शायद बाज़ार अपना डबल टॉप बना देगा। खैर एनी how, मैं फिर भी इस चीज़ से मैं मैं फंसना नहीं चाहूँगा, ना ही मैं कोई ज़्यादा एलिब्रेट कर रहा हूँ, बट आप इस तरह के स्विंग के लिए तैयार रहिएगा बॉस। ये आपको कल भी मिल सकता है, परसों भी मिल सकता है, आइदर साइड मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं, कुछ कुछ और शेयर ज़रा चेक कर लेते हैं जहाँ पे पोजीशनिंग थोड़ी क्या स्ट्रांग बन रही है या फिर वीक है। आ, आज जो बढ़ने वाले शेयर्स हैं उसमें स्पार्क एक और शेयर है, छः परसेंट ऊपर है। आ, सुमित एक बार ज़रा आप चेक करेंगे स्पार्क।
स्पार्क के लिए हम अपना एक फॉलोअप भी देना चाहेंगे। देखिए 256 के लेवल्स पे हमने बाय का कॉल दिया हुआ था। जो पहला टारगेट था 296 वो आज ही हिट हुआ है और अभी भी अपसाइड में है। तो बेहतर ये रहता है हमेशा कि आप कहीं ना कहीं एक पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करें। तो यहाँ पे मैं सलाह दूंगा 50% अपना प्रॉफिट बुक करें। बाकी न्यू एंट्री के लिए रिस्क रिवॉर्ड जो है वो अभी फेवरेबल नहीं है, लेकिन जिनके पास होल्ड है वो आप बने रहिए। सेम स्टॉप लॉस अभी मैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस 290 मेंटेन करना चाहूंगा और जो सेकंड टारगेट हमारा पेंडिंग है दैट इज 330।
सुमित जी एक मुश्किल काम आपको सौंपूं, आप मेरे को ये बता सकते हो कि इसको एस टी बी टी करके जाना है कि पुट लेके जाने कि नहीं? मैं कल सर सौदा काट दूंगा सुबह खुलते ही, मतलब मैं इंडाइसिस का पूछ रहा हूँ। Nifty की कोई पुट लेके जा सकता हूँ, Nifty का शॉर्ट करके जा सकता हूँ?
देखिए अभी भी ओपनिंग स्टेटमेंट में क्या बोला हुआ था कि कल का जो लो था वो बहुत इंपॉर्टेंट था, तो Nifty ने अभी तक ब्रेक नहीं किया है। Rather I would go with the bank Nifty. तो बैंक Nifty ने अपना लो ब्रेक किया है और अपनी जो लेवल थी 48,100 वो ब्रेक किया हुआ है। तो मैं यहाँ पे 48,000 का जो पुट है वो एस टी बी टी, वो बी टी एस टी करना चाहूंगा।
फोर्टी एट थाउजेंड की पुट, उसकी कीमत वगैरह बता सकते हो सर, क्या कीमत होगी, ताकि हम फिर सीधा सीधा दर्शकों के सामने एक प्लेट बना देते हैं। अविनाश या हिमांशु हमारे प्रोड्यूसर होंगे, वो जरा लिख देना। अड़तालीस हज़ार की पुट की सर क्या कीमत है, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है, वो बताओ।
देखिए थर्ड ऑफ जैन जो परसों का आपका एक्सपायरी रहेगा, करंट मार्केट प्राइस है आपका अप्रोक्सीमेटली 155 टू 160। यहाँ पे हम स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे हंड्रेड रुपीज का। मुझे लग रहा है कि ये आपका ऊपर अपसाइड में 240 तक का लेवल जा सकता है।
ठीक है, तीन जैन के अड़तालीस हज़ार की पुट है, 155 पे मिलेगी at the rate one fifty five. Stop loss लगाओ सौ रुपये का, टारगेट लिखो दो सौ चालीस रुपये का। 240 पॉइंट नीचे आ चुका है, ये हमने सामने छाप दी सर आपके लिए। टारगेट स्टॉप लॉस सभी लोग अच्छे से नोट कर ले, फोटो खींच ले, लिख ले, जैसे उनको ठीक लगता हो वैसे करें। ये एक एस का सौदा है, लेकिन ये रेगुलेटेड है, यानी कि कल पे ये खत्म हो जाएगा। या तो कल आपका स्टॉप लॉस कटवाएगा या तो कल आपको टारगेट दिलवाएगा, जैसे आपको ठीक लगे। आपका रिस्क रिवॉर्ड अगर अलाउ करता है तो आप इसको कर सकते हैं। एक डेढ़ मिनट रह गया मार्केट बंद होने में, प्रियंका के पास चलते हैं।
तो बैंक्स लेड थोड़ी सी फॉल दिख रही है और बैंक्स और ऑटो दोनों पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त आप स्ट्रेंथ के साथ कौन से स्टॉक्स देख रहे हैं उनमें मेजरली आपको IT counters दिख रहे हैं। IT इस वक्त डिफेंसिव भी प्ले कर रहे हैं क्योंकि बहुत हद तक फॉल इनमें आ गया और अब आगे बाजार देख रहा है इनकी अर्निंग्स को, Q3 अर्निंग्स को। HCL टेक, विप्रो दोनों में आप देखिए स्ट्रेंथ है और कुछ और हैवी वेट्स, कुछ FMCG के काउंटर्स में नेस्ले, क्योंकि 5 जनवरी को इसके स्टॉक स्प्लिट की न्यूज है जिसके चलते यहाँ पर स्ट्रेंथ जरूर बनी है, लेकिन उसके अलावा गेंस इरोड हुए हैं। ब्रिटानिया जैसे स्टॉक्स के गेंस इरोड हुए हैं, ऑटो पैक में आपके मारुति जैसे स्टॉक्स के गेंस इरोड हुए हैं। आज मेटल तो ड्रैग कर ही रहा है बाजार को नीचे। थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, एक डिप की जो बात कह रहे थे हम, क्या ये वही डिप है? क्योंकि पीछे के दो हफ्तों में अगर हमने जो डिप्स देखी हैं वो बेहद शैलो हुई हैं और स्विफ्टली रिकवर हुआ है बाजार। क्या ये डिप भी उसी तरह की डिप होगी? एक माइनर प्रॉफिट बुकिंग है, इसे वॉच आउट करना होगा। फिलहाल इक्कीस सात सौ के नीचे इस वक्त आपको निफ्टी क्लोज होने की तैयारी कर रहा है और बैंक निफ्टी भी अड़तालीस हजार के आसपास ही क्लोज होने की तैयारी कर रहा है। जो बड़े इस वक्त जो ड्रैगर्स हैं उसमें कौन-कौन से स्टॉक्स हैं? ऑटो पैक के आयशर मोटर्स जैसे स्टॉक्स, क्योंकि ऑटो नंबर्स थोड़े सॉफ्ट रहे हैं, थोड़े म्यूटेड रहे हैं। आयशर मोटर्स जैसे काउंटर में आप देखें तो दो परसेंट की वहां गिरावट देखने को मिली है। महिंद्रा महिंद्रा डेढ़ परसेंट नीचे है। बजाज ऑटो में आधे परसेंट की गिरावट वहां है। सीमेंट काउंटर्स जो अच्छी मूव दिखा रहे थे वहां थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आज दिख रही है। अल्ट्राटेक सीमेंट जैसे काउंटर्स में, ग्रासिम जैसे काउंटर्स में पहले के गेंस इरोड हुए हैं, लेकिन स्ट्रेंथ कहाँ दिख रही है? अब भी जो काउंटर्स तेजी में है और इनफैक्ट आप बैंक्स में भी ट्रेंड देखें तो सारे बैंक्स वीक नहीं है। लार्ज कैप बैंक्स में आपको इनफैक्ट थोड़ी से प्रॉफिट रोड गेंस इरोड होते हुए दिखाई दिए। मिड कैप बैंक्स इतने वीक नहीं दिख रहे हैं। uh, इस वक्त SBI in fact largest PSU bank का लेंडर वो आधे परसेंट बढ़त के साथ बंद हो रहा है। कोटक बैंक पॉजिटिव है हरे निशान में। एक्सिस बैंक भी अब हरे निशान में बंद होने की तैयारी कर रहा है, वहां पर आप तेजी देख रहे हैं। लेकिन जो वीक काउंटर्स हैं जहां से गेंस इरोड हुए हैं, बैंक्स में, उसमें आईसीआईसीआई बैंक जैसे काउंटर्स है। एक बार बैंक बैंक्स को और देख लेते हैं कि वहां कौन कौन से काउंटर्स है जो वीक कर रहे हैं। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक वीक कर रहा है, एचडीएफसी बैंक इस वक्त जो बड़ा सबसे बड़ा हैवी वेट भी है, वहां पर आप देखें तो आधे परसेंट की गिरावट है। अदरवाइज आप स्ट्रेंथ के साथ किन किन को देख रहे हैं, Bandhan bank, SBI, in fact Federal bank, तो मिड कैप बैंक्स इतना वीक नहीं है। पंजाब एंड नेशनल बैंक तो इनफैक्ट डेढ़ परसेंट की बढ़त के साथ बंद हो रहा है, तो थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग जैसा दिख रही है। और इस वक्त आप ये एक डिप की बात हो भी रही थी बाजार में, इतने एलिवेटेड लेवल्स पर बाजार ट्रेड कर रहा है, तो क्या थोड़े से गेन स्टेबल से लेने चाहिए और उसी तरह का क्या ये डिप हो सकता है, वॉच आउट करना होगा। फिलहाल तो एक इमीडिएटली आज के लिए कुछ बीटीएससी ट्रेड्स भी हमारे एक्सपर्ट्स ने सजेस्ट किए हैं और गेन्स इरोड हुए हैं, इनफैक्ट डिफेंसिव पैक में भी गेन्स इरोड हुए हैं, तो वॉच आउट करना होगा कि कल किस तरह का ट्रेड दिखता है। आज ग्लोबल मार्केट से संकेत कुछ नहीं मिल पाएंगे क्योंकि यूएस मार्केट्स बंद है, यूरोप मार्केट बंद है, एशियन में एशिया में कई सारी मार्केट्स बंद है, तो कल भी हम अपने फैक्टर्स पर ही प्ले आउट करेंगे। और अब बड़ा ट्रिगर बाजार जो देख रहा है वो क्यू थ्री के अर्निंग्स भी है। जनवरी series major of the time historically थोड़े दबाव के साथ बंद होती है और एक शानदार सीरीज के बाद थोड़ी सी जैन सीरीज को कॉशियसली जरूर ट्रेड करने की सलाह दी जा रही है। चलिए शो को फिलहाल यहीं समेटते हैं। मुझे अभिषेक डिम्पी को इजाजत दीजिए। हमारे तीनों एक्सपर्ट्स का बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने समय दिया और ये सारी स्ट्रैटेजी हमारे साथ बनाई। छोटा सा ब्रेक, ET Now Swadesh पर लगातार अपडेट्स बने हुए हैं। नमस्कार।